News headline.
Nitesh Rane, yes, Narayan Rane के बेटे nitesh rane MLA है और उनके ऊपर अब f.i.r. दर्ज हुई है और उनको जाना पड़ा है अंदर। किस मामले में, ये बहुत बड़ा सवाल है, किस मामले में और उन्होंने जो बोला है वो क्यों बोला है, इसके बारे में आपको डिटेल खबर बताने वाला हूँ। क्योंकि Sushant Singh Rajput के केस में ही नहीं, बाकी कितना भी धांधली किया है इन लोगों ने कांग्रेस के साथ मिलके, ubt shivsena मतलब uddhav Thackeray की shivsena, कांग्रेस और एनसीपी ने मिलके, इस बारे में nitesh rane हमेशा बोलते रहते हैं। Sushant Singh Rajput दिशा सालियान के केस में भी nitesh rane हमेशा बोलते रहते हैं कि aditya thackeray उसमें है, nitesh rane ऐसा बोलते हैं। एक बार तो उन्होंने ये भी कहा कि अगर दिशा सालियान के केस में aditya thackeray निर्दोष साबित हुआ तो मैं aditya thackeray को जाके माफी मांगूंगा। अब nitesh rane किस मामले में अंदर गए, इस बारे में आपको बताने वाला हूं। बस हाथ जोड़ के एक ही रिक्वेस्ट करता हूं, प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। nitesh rane ने एक्चुअली महंत राजगीर करके एक महात्मा है हिंदू धर्म के, इनके खिलाफ मुस्लिम लोगों ने मोर्चा निकाला। कांग्रेस भी उसको सपोर्ट करती है, ऑफ कोर्स पहले से ही कांग्रेस मुस्लिम लोगों को सपोर्ट करती है, वो महात्मा गांधी से लेकर अब तक। लेकिन इसके बाद nitesh rane ने अहमदनगर में यह भाषण दिया कि अगर हमारे रामगिरी महाराज के ऊपर कुछ बोला तो मस्जिदों में घुस के आपको मारेंगे। अगर ये nitesh rane का भाषण उनके रिप्लाई में आया है, ये रिप्लाई में आया है, डायरेक्टली nitesh rane ने अपने मन से नहीं बोला कि मुस्लिमों को अंदर जाके मारेंगे, लेकिन उन्होंने प्रदर्शन किया, इसके खिलाफ उन्होंने बोला कि अगर ऐसा प्रदर्शन वापस हुआ तो मस्जिदों में घुस के मारेंगे। इस बारे में कांग्रेस के कई नेताओं ने उनकी निंदा की, यहाँ तक कि हैदराबाद के ओवैसी ने भी निंदा की इनके बारे में। बहुत सारे सरकारें अलग से बीजेपी को टारगेट कर रही है nitesh rane का बहाना लेके। लेकिन इस बारे में अहमदनगर पुलिस स्टेशन में f.i.r. भी दर्ज हुई और nitesh rane को कहा जा रहा है अंदर किया जाएगा, लेकिन शायद nitesh rane इस केस में अंदर नहीं जाएंगे क्योंकि उनके लॉयर्स वगैरह सारे बेल ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं। आपको क्या लगता है, किसी के रिप्लाई में बोलना गुनाह है या नहीं? क्योंकि nitesh rane एक अच्छे नेता है और हर गुनाह के बारे में वो पोल खोलते हैं। आपको जो भी लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you so much me, बहुत बहुत धन्यवाद।